हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपना अपना ध्यान रख रहे हैं, बहुत सारा पॉजिटिव रह रहे हैं और अपनी अपनी विश को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आज एक महीने के इंतज़ार के बाद फिर से Full Moon आ चुका है और आप सभी को पता है, क्योंकि मैंने पहले ही अवेयर कर दिया था कि कार्तिकपूर्णिमा यानी ये Full Moon बहुत बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है। आज का दिन किसी को मिस नहीं करना है। अगर आप लड़की हैं, पीरियड्स में हैं, don't worry, कुछ ना कुछ तो ज़रूर करना है, ऐसे ही इसे छोड़ना नहीं है, जाने नहीं देना है। अगर आप पीरियड्स में हैं तो मेडिटेशन कर सकती हैं। बाकी का अगर आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं तो बहुत सारी चीज़ें आज आपको करनी है। तो अगर आप जानने के इच्छुक हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो डेफिनेटली वीडियो में एंड तक बने रहिएगा एंड बिना स्किप किए देखिएगा, अदरवाइज सेम क्वेश्चन आप लोग करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बट उससे पहले आप अगर इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, तभी आपको डेली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। एंड इस चैनल पर मिलते हैं आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन टेक्निक की video, angel number meaning, butterfly meaning, feather meaning and बहुत सारे पावरफुल मंत्रों की chanting, meditation, ritual and switch word, जिससे आप अपनी लाइफ की हर प्रॉब्लम को, हर ऑब्स्टिकल को दूर कर सकते हैं एंड बड़ी से बड़ी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो के बाद जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम जानते हैं कि ये Full Moon आपके लिए बहुत खास होगा अगर आप मेरी बताई कुछ चीज़ें करते हैं तो। सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, आप लड़की हैं लड़का है, जेंडर कोई मायने नहीं रखता है, बस आपको अपनी सोल के लिए जो भी करना है वो करना है। तो आपको अपनी सोल को आगे बढ़ाने के लिए, अपनी जर्नी को कंप्लीट करने के लिए, जिस उद्देश्य से परमात्मा ने आपको इस अर्थ पे भेजा है, उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए Full Moon बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है गाइस। इसलिए हर किसी को Full Moon बहुत ही अच्छे तरीके से मनाना चाहिए। उस दिन ये सारी चीज़ें करनी चाहिए। जैसे सबसे पहले आपको अपने ऑरा को क्लीन करना चाहिए, क्लींजिंग करनी चाहिए। मैं जब भी लाइव आती हूँ तो आप सभी को करके बताती हूँ कि खुद की क्लींजिंग कैसे की जाती है। आज हम थोड़ा स्पेशल तरीके से करेंगे। जैसे मैं हमेशा बताती हूँ, आप सिंपल सा ब्लैक वाला धूप ले लो और उससे कर लो, लेकिन आज आप थोड़ा और अच्छे से करोगे। जैसे आपने पहले धूप से खुद की क्लींजिंग करी और जिन चीज़ों से आप खुद की क्लींजिंग कर रहे हैं, सेम चीज़ से आप अपने पूरे घर की क्लींजिंग भी करेंगे, कोने-कोने की क्लींजिंग करेंगे, अपने हर सामान की क्लींजिंग करेंगे। आपके पास बुक है, आपके पास ज्वेलरी है, कपड़े हैं, शूज़ हैं, आपके घर का कोना-कोना आज क्लींज होना चाहिए, ठीक है।
तो आपने धूप से अपनी क्लिनजिंग करी, फिर अपने घर की सेम धूप से क्लिनजिंग करी। अब उस धूप को आप कहीं भी रख सकते हो। इसके बाद आपको जला लेना है घी का दिया। उस दिए से सेम काम आपको करना है, खुद की क्लिनजिंग करनी है। खुद की क्लिनजिंग की कैसे जाती है, तो आप जैसे भगवान जी को धूप या बत्ती दिखाते हो क्लॉकवाइज, सेम उसी तरह से आपको अपनी तरफ उसे दिखाना है, ठीक है। इसे हम क्लिनजिंग बोलते हैं। ऐसा करने के बाद आप वो दिया भी कहीं रख दोगे जहाँ भी आपको सेफ़ लगे, अपने पूजा रूम में या फिर अपने टेरेस पे, अपने किसी रूम में कहीं भी रख सकते हो। अगर आप पीरियड्स में हैं तो प्लीज़ पूजा रूम बचा दीजिएगा, वहाँ पे मत कीजिएगा, बाकी का आप कहीं भी कर सकते हो। इसके बाद सबसे पावरफुल क्लिनजिंग आपको करनी है स्मज स्टिक से। मैंने सभी से कहा था बहुत पहले ही कि अगर आप लोगों के पास नहीं है तो प्लीज़ आप लोग जाइए चेक कीजिए, अमेज़ॉन पे, फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है और मंगा लीजिए। आप जैसा मंगाना चाहते हैं, सस्ता महंगा, बट मंगा लीजिए। स्मज स्टिक बहुत बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। ये आपके ऑरा से, आपके घर से इंस्टेंट निगेटिविटी को क्लीन करता है, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप ये दोनों चीज़ों से करके उसके बाद मेडिटेशन स्टार्ट करें। अगर आपके पास है तो आपको स्मज स्टिक लेना है, यानी सेज लेना है, और जो घी का दिया आपने खुद की क्लींजिंग करके रखी है उसी से आपको इस स्टिक को जला लेना है एंड फिर इस स्टिक से खुद की सेजिंग करनी है, ठीक है। अपने घर की सेजिंग करनी है और उसके बाद इसे रख देना है। स्मजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपके पास है तो ज़रूर से कीजिएगा। इतना जब आप कर लेते हो तो आप फील करोगे कि ऐसे ही आपके आसपास से, आपके ऑरा से, आपके घर से नेगेटिविटी जा चुकी है। लेकिन आज Full Moon है तो हमें करना है मेडिटेशन। तो इसके बाद आपको कहीं भी बैठ जाना है, अपने पूजा रूम में बैठ सकते हैं, आप मून के रोशनी में बैठ सकते हैं, अपने बेडरूम में बैठ सकते हैं, आपको जहाँ कंफर्टेबल लगे वहाँ बैठ जाइए। क्योंकि Full Moon है तो अगर आप मून की लाइट में बैठते हैं तो ये और भी ज़्यादा इफेक्टिव होगा। बैठ के आपको वहाँ पे मेडिटेशन करना है। मेडिटेशन कौन सा आज इम्पॉर्टेंट रहेगा? सेवन चक्रा मेडिटेशन। मैंने सेवन चक्रा मेडिटेशन अपलोड कर रखा है बहुत पहले ही, तो प्लीज़ चेक कर लेना, क्योंकि उस वीडियो में मैंने कलर वगैरह सब कुछ बताया है कि किस कलर को विजुलाइज़ करना है, और हर चक्रा के ऊपर मैंने 21 बार चैंटिंग की है। एक ही वीडियो है वो, बाकी का तो हर वीडियो है अलग-अलग चक्रा के लिए, वो वीडियो नहीं देखना है आपको। आपको वो वीडियो देखना है जिसमें मैंने सातों चक्रा के लिए मेडिटेशन कराया है। तो सेवन चक्रा मेडिटेशन करने के बाद आपको moon magic begin now chanting ज़रूर करनी है 108 बार। और इस स्विच वर्ड चैंटिंग की भी वीडियो आपको मेरे ही चैनल पर मिलेगी, मैंने 2 महीने पहले ही अपलोड कर रखा है।
तो प्लीज़ उसे चेकआउट कीजिएगा और उसी की हेल्प से आप इस मेडिटेशन को कीजिएगा मून के सामने बैठ के। ज़रूर से करना है, इसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया ताकि आप लोगों को सही Guidence मिल पाए और आप लोग इस Full Moon को मिस ना करें, ऐसे ही जाने ना दें, भरपूर बेनिफिट्स ले पाएँ इसका। तो ज़रूर से करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि जो लोग बिल्कुल अनजान हैं, जिन्हें कुछ भी पता नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है कि Full Moon को क्या किया जाता है, क्या होता है, क्यों होता है, उन्हें भी पता चले कि Full Moon कितना इफ़ेक्टिव होता है हर इंसान के लिए। इंसान तो इंसान, इन्वायरमेंट के लिए भी, वातावरण भी बहुत ज़्यादा चेंज होता है Full Moon से या न्यू मून से। इसीलिए हम लोग वन मंथ वेट करते हैं Full Moon का एंड वन मंथ वेट करते हैं न्यू मून का, ताकि हम अपनी एनर्जीज़ को सही कर पाएँ, सही तरीके से अपनी लाइफ को बैलेंस कर पाएँ। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि दूसरों के लिए नहीं करना है, खुद के लिए करना है। तो खुद की लाइफ को अगर सही करना चाहते हैं, बैलेंस में लाना चाहते हैं, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, तो प्लीज़ आज इस मेडिटेशन को ज़रूर कीजिएगा। यकीन मानिए आपकी लाइफ चेंज होनी शुरू हो जाएगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, बार बार बोल रही हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Sky Wings triple two, वहाँ भी Follow करके आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो तब तक आप सभी खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुद का ध्यान रखिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.